शुरुआत में आशुतोष जी आपसे करना चाहूंगा कि मुख्य सचिव ने रिपोर्ट दी, एलजी ने सीबीआई जांच की सिफारिश की, सीबीआई अब कार्रवाई कर रही है, तो इस कार्रवाई को लेकर के राजनीतिक बदले की भावना का संज्ञा क्यों दी जा रही है?
इस सवाल का जवाब तो आम आदमी पार्टी देगी कि आम आदमी पार्टी क्यों इसको बदले की भावना से बात कर रही है, उनका क्या स्टैंड है।
जी।
जहां तक मेरा मेरा मानना यह कि इसके दो पहलू हैं। पहला पहलू तो यह है कि जिस तरीके से मनीष सिसोदिया ने खुद प्रेस कॉन्फ्रेंस करके और शराब पॉलिसी में जो बदलाव हुए थे उसके लिए एलजी को जिम्मेदार ठहराने की कोशिश की थी, वो मेरी नजर में ऐसा लगता है जैसे कहीं ना कहीं वो सेल्फ गोल उन्होंने खुद किया है। क्योंकि पहले वो ये कहते थे कि राजस्व इसकी वजह से बढ़ेगा इसलिए पॉलिसी में चेंज किया गया, और बाद में ये एडमिशन करना कि दरअसल इसमें कुछ ना कुछ गड़बड़ी है और इस गड़बड़ी के लिए लेफ्टिनेंट गवर्नर जिम्मेदार हैं और लेफ्टिनेंट गवर्नर ने भारतीय जनता पार्टी के नेताओं के कहने पर कुछ उसमें बदलाव किए हैं, ये उनका वर्जन है।
जी।
तो जब जब आप पहले कुछ और कह रहे थे बाद में कुछ और कह रहे थे, तो जाहिर सी बात है कुछ ना कुछ तो गड़बड़ी इसमें लगती है।
हम्म।
इसका दूसरा पहलू ये है कि क्या ये आम आदमी पार्टी के ऊपर पहला पहला छापा है? बिल्कुल नहीं छापा है। आम आदमी पार्टी के कम से कम 20 से 25 विधायकों के खिलाफ बहुत सारे एफआईआर दर्ज किए गए, उनमें से बहुत सारे लोगों की गिरफ्तारियां की गई और ज्यादातर जो है वो बाइज्जत बरी हो गए। एक शायद ही किसी मामले में कोई कन्विक्शन हुआ।
जी।
इसके पहले आपने देखा था कि मुख्यमंत्री के कार्यालय पर छापे पड़े थे, उनके प्रिंसिपल सेक्रेटरी को गिरफ्तार किया गया था और आज तक उस मामले का क्या हुआ किसी को मालूम नहीं।
बिल्कुल।
तो इसके पीछे मुझे जो दिखाई पड़ता है कि वो ये कि कहीं ना कहीं एक गहरी राजनीति भी है। आम आदमी पार्टी जो राष्ट्रीय स्तर पर अपना प्रसार करने की कोशिश कर रही है, आ, उसका भी इसमें असर दिखाई पड़ रहा है, क्योंकि आज की तारीख में पंजाब के फौरन बाद दिल्ली में एमसीडी के चुनाव होने चाहिए थे, उस चुनाव को भी अभी तक बीजेपी करने की हिम्मत नहीं जुटा पा रही है।
जी। हम्म।
आम आदमी पार्टी गुजरात में भी बड़ी कोशिश कर रही है और सूरत जैसे इलाकों में उसका प्रभाव बढ़ रहा है।
हम्म।
तो अगर सूरत में भारतीय जनता आम आदमी पार्टी का प्रभाव बढ़ेगा तो जाहिर सी बात उससे नुकसान बीजेपी को ही कोई होगा।
जी। हम्म। जी।
तो इसको अगर समग्रता में आप देखेंगे तो बात ज्यादा बेहतर समझ पाएगी।
जी।
लेकिन यह बात सच है कि liquor policy बहुत विवादास्पद थी और उसमें कई ऐसे सवाल है जिसके जवाब जो है वो आम आदमी पार्टी और उनकी सरकार को देने चाहिए।
जी। जी। एक बात सर जो आपने भी दोहराई अपने विश्लेषण में, जो आम आदमी पार्टी भी कह रही है, मैं चाहूंगा सिरसा साहब जवाब दे इस बात का कि भाई जो बढ़ता हुआ राजनीतिक वर्चस्व है आम आदमी पार्टी का, बीजेपी उससे घबरा रही है और इसलिए ऐसी प्रायोजित कार्रवाई करवाई जा रही है।
देखिए, मान लीजिए कोई और भी पार्टी होती है, अब उसके ऊपर जब ये केस होता तो वो क्या बोलते? यही तो बातें उनके पास बोलने को होती कि देखिए हम वहां भी आ रहे थे इसलिए हमसे घबरा गए, हमसे डर गए, हमसे भाग गए।
हम्म।
तो लेकिन सही मायनों में तो बात यह है कि बात क्या है, excise policy की है, तो जो उन पे इल्जाम लग रहे हैं कि उसी की सफाई दे दें, उसके बारे में बता दें कि उनका उसके बारे में क्या कहना है, तो अपने आप लोगों को पता चल जाएगा। ये बातें आपको कहने की जरूरत ही नहीं पड़ेगी।
जी। हम्म।
लेकिन आप उसका जवाब नहीं देते, आप इस बात का जवाब नहीं दे पा रहे कि जब सरकारी ठेके थे तब दो परसेंट कमीशन थी होलसेलर्स की।
हम्म।
होलसेलर कौन है? वो ऑक्शन में नहीं जाते, उनको मंत्री जी अपने साइनों से देते हैं कि ये होलसेल का काम करेगा, लाइसेंस देते हैं एल वन। जो एल वन बिना किसी ऑक्शन के, बिना किसी आ, आ, बोली के जाएंगे, उनको 12% कमीशन तय कर दी, 2% से 12%। तो जो 2% से 12% कमीशन तय की, अभी दोबारा से जब पुरानी पॉलिसी आई तो फिर 2% पे आ गई। तो आप ये कोई जानकारी नहीं दे रहे कि आपने ये 10% इजाफा उन लोगों में क्यों किया जो ऑक्शन में भी नहीं थे, जिनको बोली में काम नहीं मिलना था, जिनको आपने अपनी कलम से काम देना था, उनको 2% से 12% इजाफा कैसे हो गया?
जी।
एक बात।
हम्म।
दूसरी बात, आपने खुद अपनी पॉलिसी में तय किया कि होलसेलर, रिटेलर और मैन्युफैक्चरर तीनों अलग अलग रहेंगे, तीनों एक काम नहीं कर सकते। अगर होलसेलर है तो रिटेल नहीं कर सकता, रिटेल है तो मैन्युफैक्चरर नहीं हो सकता। लेकिन इसके बावजूद महादेव वाइन्स होलसेल का काम कर रही है, वो उनकी मैन्युफैक्चरिंग है एडी ब्राउसन के नाम से। इसी तरह बड़ी पंजाब शराब की फैक्ट्री भी है, बड़ी पंजाब के एस जे एम के नाम से होलसेल का काम भी कर रहा है, और वही बड़ी पंजाब अमित अरोड़ा जो कि अमित अरोड़ा जो कि उनका दोस्त है Arvind Kejriwal जी का, और वो होलसेल का काम, रिटेल का काम और मैन्युफैक्चरिंग और रिटेल एयरपोर्ट का काम उसके पास है।
हम्म।
अब आप सुनकर हैरान होंगे, जिस यूनिक बिजनेस एंटरप्राइज के पास 32 नंबर जोन जो कि एयरपोर्ट का जोन है, जिसके पास काम है, इसकी बिड 150 करोड़ रुपए की थी।
जी। हम्म।
150 करोड़ वाले को काम मिल गया, लेकिन जिसकी 250 करोड़ की बिड थी उसको एयरपोर्ट ने कह दिया हम तो एनओसी नहीं देते, जीएमआर ने कह दिया। 150 करोड़ वाले को तो काम मिलेगा अमित अरोड़ा को, क्योंकि वो Arvind Kejriwal जी का खास है, लेकिन 250 करोड़ की जो बिड करेगा उसको काम नहीं मिलेगा।
जी।
तो बता दीजिए भैया, इसके जवाब दे दीजिए ना।
हम्म। जी।